दोस्तों, क्या आपके भी CapCut एप्लीकेशन में सिक्योरिटी नोटिस का एरर मैसेज आता है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप कैसे अपने CapCut एप्लीकेशन में आ रही सिक्योरिटी नोटिस को आसानी से हटा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन को ऑन कर दीजिए, साथ में वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। इसके लिए आपको मोबाइल के सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि ऐप्स नाम का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद सी ऑल ऐप्स रहेगा। अगर आप रेडमी या Xiaomi का फ़ोन इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पे आपको मिलेगा मैनेज एप्लीकेशन का, आपको उस पर क्लिक करना है। स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और CapCut एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। आप इजीली इसे ढूंढ सकते हैं। आपको यहाँ पे स्टोरेज एंड कैश का ऑप्शन मिलेगा, इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपली दो ऑप्शन यहाँ पे मिलते हैं, clear cache and clear storage. आपको क्लियर कैश वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और क्लियर स्टोरेज पे क्लिक करके इसे डिलीट कर देना है। बस आपका काम हो गया। इसके बाद हमें बैक जाना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फोर्स स्टॉप का। फोर्स स्टॉप पे आप क्लिक करके इसे ओके कर देना है। बस इसके बाद हमें नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैटरी का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्टिमाइज्ड पे सेट रहेगा, इसको सेलेक्ट करना है रेस्ट्रिक्टेड ऑप्शन पे। उसके बाद बैक कर जाना है। अब आपको क्लिक करना है मोबाइल एंड वाईफाई वाले ऑप्शन पे। आपके फ़ोन में बाय डिफ़ॉल्ट रूप से ये ऑन रहेगा बैकग्राउंड डेटा नाम का ऑप्शन। आपको इस टॉगल स्विच पे क्लिक करके इस टॉगल स्विच को ऑफ कर देना है। अगर आप अपने डिवाइस में CapCut का प्रीमियम एप्लीकेशन या मोड APK यूज़ कर रहे हैं जो कि ऑफिशियल वर्जन का नहीं है, तो आपको ये एप्लीकेशन में इस सेटिंग को हमेशा ऑफ ही रखना है। अगर आप ऑफिशियल वर्जन का प्रो एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं तो आप इसे ऑन रख सकते हैं। इसके बाद प्ले स्टोर में जाना है और सर्च करना है Galaxy VPN। इस Galaxy VPN को क्लिक करके इंस्टॉल कर लें। अगर आप पुराने वाले VPN को यूज़ कर रहे हैं तो आपको सजेस्ट करूंगा कि आप Galaxy VPN को यूज़ कर लें। और कई बार क्या होता है कि अगर आप आउटडेटेड वर्जन का CapCut एप्लीकेशन अपने फ़ोन में इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपके फ़ोन में यह एरर मैसेज आ सकता है। इसके लिए आपको लेटेस्ट वर्जन का एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो नीचे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, आप उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके वहाँ से ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं CapCut फ्री में। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर करिए।